नमस्कार, न्यूस वर्ल्ड इंडिया देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ शान अबाद, हर्याना चुनाओं कि कॉंग्रेस के खे में अंदर सुलय हो गई है और हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि 15 दिन के बाद आखरकार कॉंग्रेस की सांसत और दलित निता कुमारी सहल्या हर्याना चुनाओं परचार में उतर आईए ऐसे में अब सवाल ये उठ रहा है क्या उनकी नाराज़गी दूर हो गई कुछ हद तक तो यही माना जा रहा है क्योंकि करनाल के असंत में राखुल गांदी के रेली में कुमारी सहल्या ने शिरकत की और मंच से समवोधन भी दिया अहम बात अब यह है कि अपने पोस्टरों से भुपेंदर सिंग हुड़ा को जगा न देने वाली सहल्या ने अपने संवोधन में भुपेंदर सिंग हुड़ा को भी जगा दिये इस दोरान हाला कि कुमारी शहल्या जादा नहीं बोली है कि एवर 5-7 मिनट तक ही उन्होंने अपना भाशन दिया इस दोरान शहल्या के चेरे पर जादा हावभाव नज़र नहीं आए हैं और वो काफी गंभीर मुद्रा में नज़र आई हैं करनाल के असंद हमे कुमारी शहल्या ने मन्स संबोधन के दोरान जैसे भाशन की शुरुआत की सबसे पहले राखुल गांदी का नाम लिया जिसके बात कुमारी शहल्या ने भुपेंदर सेंग घुड़ा का भी नाम लिया और लोकसबा चुनाओं में अपने यहां यह सबसे ज़्यादा देखा गया संसत के सत्र के दोरान भी आपने देखा होगा कि कैसे पीम कईब राहुल गांदी की स्पीच पर बोलते नज़र आए और हर्याना में दस साल का कुशाशन का बदला चुकाने का अब वक्त आ गया 36 ब्रादियां और सभी लोग इंतजार में हैं और इंतजार की घड़ियां अब खतम हो रही और आप सभी से यह अपील है कि आपने उस सहा दिखाना है यहां भाई शमसीर सिंग गोगी को जिताना है हमारे सभी प्रताच्चियों को जिताना है और उसके बाद हुड़ान माईक समहला और उन्होंने अपनी शुरुवाती भाशन में सहल्या का नाम लिया और उन्हें एक बड़ा निता बताया हुड़ान ये भी कहा कि भारत के सरुमान निता राहुल गांदी जी है और वो मजबूती के साथ लोगों के आवास को उठा रहा है हुड़ान ये भी कहा कि जब भारत जोडो यात्रा की गई थी तो उसके बास से नया जोश लोगों के अंदर भरा था अब लोग कॉंग्रिस की तरफ देख रहे हैं दस साल हमारी सरकार भी रही है और दस साल भाजपा की भी रही बाते बड़ी-बड़ी किया करते हैं लेकिन लोग तोल सकते हैं सिर्फ घोशनाय की गई हैं पार्टिया देख मलीका अर्जुन खडगी से भी मुलाकात की थी बाजपा ने शैल्जा के बहाने दलितों के अपमान के मुद्ध को लेकर भी उठाया था लेकिन अपको अंग्रेज ने इस मामले में अब कहीं न कहीं शान्तिक कर दिया है और कुमारी शैल्जा को भी अपने पाले में लेकर हर्याना का चुनाओ और भी जादा रोचक बना दिया है फिलाल के लिए तरहीं ताजदने खबरों और छोटी बड़ी हर खबर के लिए आप बने रहें न्यूस वर्ड इंडिया के साथ नमस्कार